नारियल का सुख जाना क्या अप्शगुन है? नारियल के सुखने से क्या आती है दर्दता? नारियल का सुख जाना क्या वास्तु तोश का कारण बनता है? नारियल के सुखने से लक्षमी की जगा क्या दर्दर लक्षमी करती है वास? श्रीपल के साथ क्या करे क्या नहीं देखे सर्फ और सिर्फ धर्म ज्यान पर ग्रे मार्यल अमुमन पैजल होता है वही नार्यल के जगा नार्यल को खाली कर रहा है आप आप से आपके उपर दरिद्रता का साया चिपका रहा है च्यूब इसी पर आज हम जानेंगे मधुर जी से बताएं आपको बता दें कि जब आपका हो जाता है तो जन्म के बाद जब नाम करण संसकारादी की तरफ हम बढ़ने लगते हैं और उसमें जब हम अपने कुल के देवी देवताओं की पूजन करते हैं तो उस समय भी नारियल का बिसेशकर पूजन किया जाता है कलस पर स्थापित किया जाता है और कलस पर ही नारियल क्यों स्थापित किया जाता है क्यों कि कलस में सभी देवी देवताओं का तेड़्थों का जल आज तमाम ऐसे देवताओं को स्थापित किया जाता है साथ ही साथ मा अन्नपूर्णा जब उस पात्र में विराजमान वह वह इन लक्षमी जी से संबंदित है इस नारियल से सुसोवित होगी दूसरा आपको यह भी बता दें कि नारियल घर में किस विधी से रखना चाहिए और नारियल कितने समय तक रखना चाहिए नारियल कहां कहां का रखना चाहिए और कहां कहां के नारियल को विसर्जन कर देन चाहिए तो पहले बात इसी पर कर लेते हैं अगर आप सामान्य पूजन कर रहे हैं वह स्त्री सत्य नारायन बृत कथा हो या एक दिवसी अनुष्ठान हो या फिर वो कुछ घंटों मिंटों के लिए अनुष्ठान अगर आप कर रहे हैं नारियल अगर आपनी रख रख का है उस नारियल को प्रसाद सुरूप में तोड करके अवसे ही बाट कर प्रसाद पा लेना चाहिए दूसरों को भी दे दे देना चाहिए उस नारियल से निकले हुए जल को पान करना चाहिए किसी रोगी विक्ति को भी पान कराना चाहिए अगर अनुष्ठान आप कर रहे हैं तो अनुस्ठान नवरात्री जयसे पर्व है, महा पर्व है, तो नुस्ठान के अंतरकद रखा हुआ नारियल उसमें स्री की पूजा आप कम से कम छे महा तक करें, लाल कपड़े में लपेट करके अपने पूजन स्थल पर अपने तिजोरी में आप उसे स्थाफित करें छे माहा तक उस नारियल को बिलकुल भी भूल कर भिसरजन न करें उसका जल सूख भी गया हो तब भी आने वाला अगला नौरात जब आप पूजन करेंगे तो उस पूजन के करम के बाद पहले ही दिन उस नारियल को निकाल करेंगे आप विसरजन कर देंगे और अनतता फिर नौ दिन जब आप पूजन करेंगे तो वही नारियल फिर से स्थापित कर देंगे कोई यग्यनुष्ठान अगर आप करा रहे हैं उस यग्यनुष्ठान की अवधी एक माह है सपता है नौ दिन है तो ऐसे अनुष्ठानों में रखे गए नारियल को आप अपने घर में अपने दरवाजे पर उसे आप स्थापित कर लेना चाहिए इससे क्या होता है यदि कोई नकारात्मक्ता अगर मानलो घर में कहीं से प्रवेश कर भी रही हो तो ऐसी परिस्थिती में वह नकारात्मक्ता घर से बाहर ही रह जाती है साथ ही साथ उस नारियल में पवित्रता भी बनी रहती है उस घर में किसी प्रकार का कोई क्लेस नहीं होता है आपने देखा भी नारियल थाल में रख करके दिया जाता है, वह दामपत्य जीवन लंबे अवज तक चलता है, लेकिन अगर नारियल सुखा दे दिया है, तो कुछ समय बाद वह बाद तूट जाता है, या फिर अंतरकला प्रारंब हो जाती है, दामपत्य जीवन भिखरने लगता है, इसलिए नारियल देने वालों को भी यह चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए कि नारियल अगर आप दे रहें तो उसमें जल परिपूरन रूप से हो, उसे आप बिलकुल हिला के देख लें आप और उस नारियल को ही दें, अब अगर नारियल लंबे अवधि तक रखते रखते वह सूख गया है और दामपत्य जीवन में प्रवेश करने पर मिला है, यानि कि बिवाह में मिला है, तो उस नारियल को छे माह के बाद या साल भर के बाद उसे बिसरजन कर देना चाहिए, बहते हुए जल में, दूसरा नारियल लाकर के फिर से स्थापित कर देना चाहिए, या जहां से आपको प्राप्त हुआ था वहीं से ले लेना चाहिए घर में सूखे हुए नारियल से अब आपको बतादें कि क्या-क्या होता है पहली बात तो कलेसों की उत्वत्ती होती है लक्षमी में कभी स्थिर्टा नहीं रहेंगे अगर सूखा नारीयल आपने रख रखा है अगर एक से अधिक नारियल सूखा आपके घर में रखा है तो एक हजार प्रतिसत आपके घर में तांडव होगा, युद्ध होगा, बिवाद होगा, बच्चे आपके सुनेंगे नहीं, मनमानी प्रवित्तियां होंगी, तमाम नकारात्मकता अपने आप आने लगती है और सकारात्म में रखा रहता है नारियल, तो वहाँ कलह कलेस होने लगती है, तो दुकान एक क्रय और विक्रे का केंद्र है, क्रय और विक्रे केंद्र में साक्षा थनुमान जी रक्षा करते हैं, कुबेर जी धन आरितमाम प्रकार की ऐसी प्रवित्तियों को सामिल भी करते हैं, अर्था सभकुछ प्रसारित किया जाता है लेकिन घर में ऐसी परिस्थितियों का निर्माठ बिलकुल नहीं करणा जाहिए जी आप शूख उवाने नारिलहा उफले होगा हम अपने घर में कंदिन में बिलकुल वक dough सी जङका नहीं चाहिए और इसी च आख आप से वहा वें करना चाहूंगी कि अगर इन परस्तितियों में नारियल को कप-कप अपने घर में पूजना चाहिए बहुत अच्छा प्रस्न है आप पूर्णिमा तिथी के दिन अगर नारियल को लाकर के पूजन कर रहे हैं उस नारियल को आप लंबे अवधी तक स्थापित कर सकते हैं आप किसी अन्य तिथी पर अगर आप नारियल को ले आ रहे हैं या फिर कोई ऐसा महा महोत्सो जैसे दीपा वली के दिन नारियल का पूजन होगा उस नारियल को भी आप अस्थापित कर सकते हैं बहुत जारा प्रस्न आएगा कि इकठे कितने नारियल स्थापित कर लें तो नव मरत्युन्जे का अनुष्ठान हो या बंगला मुखी । उसका नारियल असथापित ना करते हूह, प्रवाहित कर देना चाहिए और क्योंकि वह दोसों के समन के लिए होता है, अन्य जो पूजापाथ होती हैं जैसे लक्षमी की आसकती के लिए हुआ, अन्य औरजाओं की आसकती के लिए हुआ, तो आर्यारी जो पूजापाथ होते हैं, उसमें अगर हम किसी वस्तु की, किसी स्थान की या भक्ती की प्राप्ती के लिए कर रहे हैं, तो उस नारियल को कभी आप स्रीविहिन नहीं ह원गे कभी भी आपको ऐसा महसूस नही होगा कि आज हमारे पास थन नहीं हो परिवारमें औप अगर भण अगर रहेगा तो अभिमान नहीं आना चाहिए जब जब आपके घर में स्थापित रहेगा तब तब आप आभिमान से बिलकुल सूने रहेंगे, आप बहुत सौम में रहेंगे, सरल रहेंगे, चलिए मुझे मदरजी का इजातर दीजे, नमस्कार।